Hello everyone, welcome to Quantsapp. मेरा नाम धर्मेंद्र राजभर है। आज हम बात करेंगे ऑप्शन सेलिंग के बारे में और ये देखेंगे कि उसमें मैं एक वाइड रेंज कैसे उसमें पता करता हूँ और उस वाइड रेंज के तहत मुझे कितना अच्छा प्रॉफिट हो सकता है, हम वो भी देखेंगे। हम एक प्रोप्राइटरी टूल भी देखेंगे, जैसे कि अगर आपको वाइड रेंज आइडेंटिफाई करने में हेल्प आइडेंटिफाई करने में प्रॉब्लम होती है तो हमारा एक प्रोप्राइटरी टूल है जिसमें ऑटोमेटिकली आपको आइडेंटिफाई करके दे दिया जाएगा कि कौन से रेंज में मुझे सेलिंग करनी है। ठीक है, तो चलिए चलते हैं। पहले मैं आपको बता देता हूँ कि ऑप्शन सेलिंग लोग करते क्यों हैं और उसका क्या फ़ायदे होते हैं, फिर मैं आपको रेंज के मुताबिक दिखाता हूँ कि किस तरीके से मैं उसमें ऑप्शन सेलिंग कर सकता हूँ। ठीक है, तो चलिए चलते हैं। पहले हम डिस्कस करते हैं कि ऑप्शन सेलिंग होता क्या है एंड ऑप्शन सेलिंग के मुताबिक मैं किस तरीके से उसमें ट्रेडिंग करता हूँ। ठीक है, तो ऑप्शन सेलिंग, ठीक है, सो ऑप्शन सेलिंग इनके पास सबसे बड़ा एडवांटेज होता है टाइम डीके। ठीक है, क्योंकि जो ऑप्शन बाइंग करते हैं, जैसे मान लीजिए अभी फिलहाल जो Nifty का लेवल है, जैसे मान लीजिए 24,900 का लेवल है, ठीक है, ये Nifty का रेंज है। सो इस Nifty के रेंज में अभी मान लीजिए कि आपने एटीएम लेवल का कोई कॉल ऑप्शन बाय किया या पुट ऑप्शन बाय किया, जो भी आपने बाय किया है, ठीक है, मान लीजिए यहाँ पे आपने कॉल ऑप्शन बाय किया है या पुट ऑप्शन बाय किया है, ठीक है। जो लोग ऑप्शन सेलिंग स्टार्ट करना चाहते हैं, ठीक है, या फिर सीखना चाहते हैं, तो उनके लिए खास करके वीडियो है। तो यहाँ पर कॉल और पुट ऑप्शन है, ठीक है, मेरे सामने एटीएम लेवल का स्ट्राइक है, ठीक है, एटीएम लेवल का मतलब 24,900 का मैं कॉल या पुट को बाय कर रहा हूँ, ठीक है। तो अगर मान लीजिए इसका प्राइस है 150, इसका भी प्राइस अप्रॉक्सीमेट 150 या 145 ऐसा समथिंग कुछ भी होगा, ठीक है, मैं दोनों का इक्वली ले लेता हूँ, ठीक है। अभी मान लीजिए ये जो 24,9000 का लेवल है, ठीक है, twenty four nine, I am sorry, twenty four nine hundred, इसके ऊपर यहाँ पर कितना है, 25,000 का लेवल है और यहाँ नीचे 24,800 का लेवल है, ठीक है। तो अगर मार्केट कुछ दिनों तक इसी रेंज बाउंड रह जाता है, मतलब मान लीजिए कि वो twenty four nine hundred, twenty five thousand भी गया, वापस से रिटर्न होकर 24,900 पर आ गया, ठीक है, या फिर वो 24,800 गया और वापस रिटर्न होके वो 24,900 पर आ गया, ठीक है। तो इससे होगा क्या, हमें क्या लगेगा कि ठीक है कि ये इस पर्टिकुलर प्राइस पर वापस आ गया है, तो मैंने यहाँ पर जैसे कॉल ऑप्शन बाय किया था, ठीक है, तो अगर वो 100 पॉइंट ऊपर गया है तो एटीएम लेवल का है, 0.5 अगर डेल्टा भी होगा तो भी आप देखोगे ये अप्रॉक्सीमेट आप देखोगे कम से कम 50 पॉइंट्स ऊपर जाएगा, आई एम सॉरी या 50 पॉइंट्स ऊपर जाएगा, तो ये 200 हो जाना चाहिए। तो 25,000 के लेवल पे ये 200 होगा, ठीक है। सिमिलरली ये 200 होगा कहाँ पर, 24,800 के लेवल पे, ठीक है, 24,800 के लेवल पे। लेकिन मान लीजिए वो एक ही दिन में या दूसरे दिन वापस से रिटर्न होके वो 24,900 आ गया या उसके आसपास आ गया, मान लीजिए 24,920 पर आ गया, ठीक है, 20 पॉइंट्स ऊपर। तो क्या जो 20 पॉइंट्स ऊपर इसके ऊपर अगर रहता है तो मतलब वहां पे ये 160 होना चाहिए कॉल, तो क्या ये 160 रहेगा, क्या 150 भी रहेगा? बिल्कुल नहीं, ठीक है, बिल्कुल नहीं। सिमिलरली इसका भी अगर ये यहाँ से वापस से बढ़ के 24,880 हो जाता है या 890 हो जाता है, तो क्या ये यहाँ पर 150 या 160 रहेगा? बिल्कुल नहीं रहेगा, ठीक है। रीजन इसका क्या होता है, 160 पकड़ लें, रीजन इसका होता है टाइम डीके, रीजन उसका होता है टाइम डीके, ठीक है। मतलब आप देखोगे जितना डेज टू एक्सपायरी, ठीक है, डेज टू एक्सपायरी जितना पास में होती है उतना ज्यादा टाइम डीके होता है, ठीक है, डेज टू एक्सपायरी। तो ये होता है कि अगर वो रेंज बाउंड हो जाता है या उसी के आसपास आके दोबारा 2-3 दिन में या 4-5 दिनों में दोबारा वो 24,900 पर आ जाता है, तो जो ऑप्शन का प्रीमियम है मेरा सेम बिल्कुल नहीं रहेगा, मेरा सेम बिल्कुल नहीं रहेगा बिकॉज ऑफ टाइम डीके, जो थीटा फैक्टर होता है, जो हमारे लिए एक वरदान साबित होता है, ठीक है, अगर वो सेम चीज रहता है तो मतलब एक जो ऑप्शन सेलर होता है उनके लिए वरदान साबित होता है, क्योंकि टाइम डीके की वजह से वो जो ऑप्शन घट रहा है उनका उनको प्रीमियम मिलता है। मतलब क्या करेंगे, वो डेढ़ सौ रुपये पे ऑप्शन को सेल करेंगे, डेढ़ सौ रुपये पे ऑप्शन को सेल करेंगे और वो वापस से 4-5 दिनों में वहीं पर आके गिर जाता है, तो मुझे यहाँ पर क्या थोड़ा बहुत प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है, प्रीमियम का। दिखाते हैं कैसे, हम क्या करेंगे, यहाँ पर जाते हैं ट्रैक में जाके ऑप्शन चेन में मैं आता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे हमने अपोलो हॉस्पिटल लगा रखा है, चलिए अपोलो हॉस्पिटल को देख लेते हैं, ठीक है। व्हाट इफ में अगर मैं जाता हूँ, ठीक है, यहाँ पे अभी देखें, यहाँ पर जो प्रीमियम है, कॉल ऑप्शन का प्रीमियम है, करंट जो इस-, इसका प्राइस है वो है ट्रिपल, अ, डबल सिक्स फोर सिक्स, ठीक है। स्टॉक में देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आपको Nifty में भी दिखा देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो जो इसका प्रीमियम है 6650, ठीक है। अगर ये डेस्क एक्सपायरी थोड़ा बदल जाता है, ठीक है, इसी को अभी देखिए यहाँ पर प्रीमियम देखिए 176 है, कॉल का प्रीमियम देखिए 176 है, और पुट ऑप्शन का प्रीमियम देखिए 180 है, ठीक है। यहाँ पर आप डेल्टा देखिए 0.5 है, जो मैं कह रहा था एटीएम लेवल पर होता है। थीटा देखिए माइनस थ्री पॉइंट जीरो सिक्स है, यहाँ पर भी माइनस थ्री पॉइंट सिक्सटीन है, ठीक है। तो थीटा देखिए कैसे बढ़ता घटता है और प्रीमियम देखिए कैसे गिर जाता है। यहाँ पर 176 है, वहाँ 180 है। तो यहाँ से मान लीजिए मैं 3-4 दिन भी अगर आगे किसको वहाँ पर होल्ड करता हूँ, तो देखिए 176 से ये 156 आ गया, वो 180 से 160 आ गया।
ठीक है। वहीं पर आप देखोगे इसका थीटा देखिए बढ़ गया, ये 3.16 था, ये 3.6 हो गया, वो 3.04 था, वो 3.6 हो गया, 3.59 हो गया, ठीक है। तो ये होता है टाइम डीके का फायदा ऑप्शन सेलर के लिए, ठीक है। तो लेकिन क्या होता है कि हमें एक वाइड रेंज में अगर पकड़ेंगे तो हमारे लिए बेनिफिट होता है, अगर हम आसपास का पकड़ेंगे तो थोड़ा दिक्कत है। जैसे ये आप देख रहे हो 6600 है, ये 6650 है, ये 6600, अगर इसी रेंज में आप पकड़ लेते हो ठीक है, अगर एक्सपायरी के नज़दीक है तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक्सपायरी से थोड़ा दूर है और फ्लक्चुएट हो गया तो आपको लॉसेस ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है। तो इसी दिक्कत को दूर करने के लिए मैं आपको पहले एक मैनुअली दिखाता हूँ कि मैनुअली हम कैसे करेंगे। तो ट्रैक में जाके ओपन इंटरेस्ट को मैं देखता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे मैंने अपोलो हॉस्पिटल अगर लगा रखा है तो अपोलो हॉस्पिटल को अगर मुझे यहाँ पर सेल करना होगा, ठीक है, मान लीजिए ऑप्शन सेलिंग में, तो मुझे एक अच्छा खासा रेंज देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर मुझे क्या देखना पड़ेगा कि कहाँ पे आप देखोगे कि कॉल राइटर्स ज़्यादा है, कहाँ पे पुट राइटर्स ज़्यादा है, ठीक है। क्या मैं इस रेंज से कर सकता हूँ? थोड़ी दिक्कत आएगी बिकॉज यहाँ पे सबसे ज़्यादा कॉल राइटर्स होगा वो फार ओटीएम होगा, वहाँ पे मुझे प्रीमियम भी कम मिलेगा, मुझे प्रीमियम थोड़ा अच्छा चाहिए, ठीक है। वैसे ऑप्शन सेलिंग तो हमें तब करना चाहिए तो वोलेटिलिटी मार्केट में ज़्यादा होती है, ठीक है। लेकिन मान लीजिए वोलेटिलिटी है तो मुझे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, मुझे देखना पड़ेगा कि एक पर्टिकुलर रेंज बाउंड क्या हो सकता है। तो अगर मैं ये देखूं कि ये एक रेंज 6600 है, 66800 में देखूं यहाँ पे ज़्यादा कॉल राइटर्स हैं, पुट राइटर्स मुझे कहाँ दिख रहे हैं, 6400 पे ज़्यादा दिख रहे हैं, लेकिन इसके मुकाबले में देखूं ज़्यादा मुझे पुट राइटर्स कहाँ है, 6000 पे है। तो थोड़ा सा मुझे ज़्यादा दिख रहा है अगर मैं स्ट्रैंगल वाला स्ट्रैटेजी अगर इसमें बनाता हूँ कि स्ट्रैंगल वाला अगर मैं सेल कर रहा हूँ। अगर स्ट्रैडल में सेल करूँगा तो मुझे आसपास का देखना पड़ेगा, ठीक है। मतलब मुझे क्या देखना पड़ेगा, 7000 का लेवल, ठीक है। अब ये 60 कौन सा चल रहा है ये लेवल आप देख सकते हो, यहाँ पे करंट प्राइस है आपका sixty six four six four, four sixty six four six, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं यहाँ पे 6800 का लेता हूँ तो भी मेरे लिए बेनिफिशियल है, ठीक है, और 6400 का लेता हूँ तो भी मेरे लिए बेनिफिशियल है। तो इस तरीके से मैं क्या करूँगा, एक मैंने रेंज बनाया क्योंकि मुझे वहाँ पर राइटर्स अच्छे लग रहे हैं, आप देख सकते हो इमीडिएट अच्छा रेजिस्टेंस मेरा ये है और इमीडिएट इनका अच्छा रेजिस्टेंस ये है, क्योंकि ये रेजिस्टेंस आप देख रहे हो इसके मुकाबले ये ज़्यादा बड़ा है, ठीक है, आसपास में। तो मैं इसको पकड़ूंगा। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैं जाके एक option strategy यहाँ पर देखता हूँ, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं जाऊँगा ऑप्शन आर्किटेक्ट में, तो ट्रेडिंग में जाके ट्रेडिंग में जाके मैं ऑप्शन आर्किटेक्ट ओपन करता हूँ, ठीक है। अभी मुझे क्या करना है, ये इधर बेस, ठीक है, इसमें मैं जा रहा हूँ, ठीक है, इसमें इसमें हम जा सकते हैं, नहीं तो मैं ऑसिलेट में जाऊँगा, ठीक है, क्योंकि ऑसिलेट मैं इसलिए ले रहा हूँ, यहाँ पर आप क्या देखोगे, ऑसिलेट मैंने इसलिए लिया क्योंकि मेरा प्रेडिक्शन ही वैसा है। मेरा यहाँ पर प्रेडिक्शन क्या है कि जो पर्टिकुलर स्टॉक है वो इस रेंज में घूमने की आशंका है, इस रेंज में, ठीक है। मान लीजिए एक आपने अंदाजा लगाया कि घूमने की आशंका है कि इस रेंज में ये घूम सकता है, ठीक है। अभी अंदाजा हम कैसे लगा सकते हैं? अंदाजा लगाने का एक तरीका होता है, ठीक है, अंदाजा लगाने का एक तरीका होता है। तो पहले मैं आपको एक वो तरीका एक बार एक बार दिखा देता हूँ। जैसे ट्रैक में जाएंगे तो ट्रैक में बिल्टअप स्क्रिप्ट सिंबल में मैं जाऊंगा और यहाँ पर मैं फ्यूचर ओआई हिस्टोरिकल को मैं देखूंगा, ठीक है। तो फ्यूचर ओआई हिस्टोरिकल मुझे क्या बताता है, डेटा बताता है कि यहाँ पर जो मार्केट पार्टिसिपेंट्स है वो कितना एग्रेसिव है इसको बाय सेल करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो ग्रीन बार है वो आपको दिखा रहा है लॉन्ग बिल्टअप और उसी के साथ जो ब्लू बार है वो दिखा रहा है आपको लॉन्ग अनवाइंडिंग, ठीक है। सो अगर मैं लॉन्ग बिल्टअप और लॉन्ग अनवाइंडिंग को मैं कंसिडर करता हूँ, ठीक है, जस्ट मिनट, आपको एक छोटा सा ब्रीफ दे देता हूँ इसमें, ठीक है। सो यहाँ पे लॉन्ग बिल्टअप और लॉन्ग अनवाइंडिंग, ठीक है, ये दोनों कंडीशन किसके होते हैं, बुलिशनेस के होते हैं, ठीक है। और वहीं पर आप देखोगे शॉर्ट बिल्टअप और शॉर्ट कवरिंग, ये आपके बैरिशनेस के होते हैं, ठीक है, बैरिश के हो गए। तो ये 20 डेज का जो साइकिल है इसमें जनरली तो मैं ये देखूंगा कि लॉन्ग बिल्टअप और लॉन्ग अनवाइंडिंग अगर ज़्यादा है तो मुझे इंडिकेट कर रहे हैं कि इसमें अप ट्रेंड रह सकता है, तो मुझे उसमें बुलिश वाला ट्रेड बनाना चाहिए। और यहाँ पर अगर मुझे शॉर्ट बिल्टअप और शॉर्ट, शॉर्ट कवरिंग ज़्यादा दिखता है तो उसमें मुझे बेरिश वाला ट्रेड बनाना चाहिए, ठीक है। लेकिन आप ये देखिए जब भी ऐसा एग्रेसिवनेस होता है, ठीक है, आप आगे जाके देखिए कि जो मार्केट पार्टिसिपेंट्स है ना उनका इंटरेस्ट थोड़ा कम हो जाता है। जैसे यहाँ पर, यहाँ पर देखिए ग्रेजुअली ये डिक्रीज हो रहा है, ग्रेजुअली ये डिक्रीज हो रहा है। और आप ये देखिए ये थोड़ा थोड़ा यहाँ पर ऊपर बढ़ रहा है बिकॉज यहाँ पे जो शॉर्ट बिल्टअप थे वो शॉर्ट कवरिंग कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, और लॉन्ग बिल्टअप चले जा रहा है, थोड़ा लॉन्ग अनवाइंडिंग हो रहा है, यहाँ से थोड़ा ऊपर गया, लेकिन मार्केट पार्टिसिपेंट्स है ना उनका इंटरेस्ट यहाँ पर कम हो गया, उनका इंटरेस्ट यहाँ पर कम हो गया। तो आप देख सकते हो यहाँ पर पूरी तरीके से 19 से लेकर 23 तक आप देख सकते हो पूरा रेंज बाउंड हो गया। तो अगर हमने यहाँ पर एक अंदाज़ा लगाया कि ये यहाँ पर पार्टिसिपेंट्स डेटा कम है तो मैं यहाँ पर एक, यहाँ पर एक अपना सेलिंग कर सकता हूँ, ठीक है। जनरली अभी स्टॉक है, स्टॉक में थोड़ा सा इशू ये होता है कि आपको टाइम डीके है वो कम मिलता है, ठीक है, टाइम डीके आपको कम मिलता है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर Nifty या BankNifty करेंगे बिकॉज उसमें टाइम डीके का फायदा ज़्यादा होता है। जस्ट आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं बता रहा हूँ कि जैसे यहाँ पर डेटा आपको कम मिलता है, ठीक है, तो डेटा कम होने का फायदा क्या होता है कि आपको थोड़ा मार्केट रेंज बाउंड हो जाता है। यहाँ से देखिए पार्टिसिपेंट ग्रेजुअली कम हो रहे हैं, तो यहाँ पर अगर एक रेंज आइडेंटिफाई करके आप यहाँ पर सेलिंग करते हो तो ये देखिए ज़्यादा मार्केट मूव नहीं किया। यहाँ से देखिए यहाँ से स्टार्ट हुआ था अगेन, वो अगेन वहाँ पर आया, फिर यहाँ पर आया, ठीक है। तो रेंज बाउंड होना शुरू हो गया। वो यहीं से आप देख सकते हो, ग्राफी आपको बताएगा कि रेंज बाउंड हो रहा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखो लॉन्ग बिल्टअप है, लेकिन शॉर्ट कवरिंग लॉन्ग अनवाइंडिंग ज़्यादा हो रही है, मतलब वहाँ पे ज़्यादातर प्रॉफिट बुकिंग हो रहा है या फिर लॉस बुकिंग हो रही है, ठीक है, तो रेंज बाउंड पूरा हो जाता है। तो आप देखो अगर यहाँ से मैं शुरू करता हूँ, ठीक है, यहाँ तक, या फिर यहाँ से भी करता हूँ, तो भी आप देखो यहाँ तक मुझे एक अच्छा खासा मुझे साइडवेज दिख रहा है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इसी रेंज को बना के ऑप्शन सेलिंग कर सकता हूँ, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम जाएंगे ऑप्शन आर्किटेक्ट में, ठीक है, ऑप्शन आर्किटेक्ट। तो जो मैं ऑसिलेट बोल रहा था कि मुझे दो लेवल के बीच में ऑसिलेट करना है, ठीक है, तो यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ, शॉर्ट स्ट्रैडल, शॉर्ट ट्रायंगल ये भी कर सकता हूँ, ठीक है, नहीं तो मैं शॉर्ट आयरन बटरफ्लाई भी यहाँ पर बना सकता हूँ, ठीक है। तो शॉर्ट आयरन बटरफ्लाई में क्या होता है कि मुझे एक रेंज अच्छा खासा मिल जाता है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, रेंज जो है यहाँ पर ऑटोमेटिकली यहाँ पर आपको एक जगह बता दिया जाएगा कि अगर मुझे यहाँ पे मुझे सेल करना है, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा कि एटीएम लेवल का इसको मैं सेल कर रहा हूँ, बराबर, तो एटीएम लेवल का मैं इसको सेल कर देता हूँ और यहाँ पे जस्ट अ मिनट, हम्म, तो यहाँ पे मुझे अभी रेंज मेरा आइडेंटिफाई हो गया, रेंज देखिए कितना बड़ा है, ठीक है। तो अगर मार्केट जो है इस रेंज के बीच में रहता है, ठीक है, अभी वो रेंज हम देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए क्लियरली देख लीजिए कि यहाँ पे मुझे कहाँ तक प्रॉफिट हो सकता है, कहाँ तक लॉस हो सकता है। तो देख सकते हो 6300 तक मुझे प्रॉफिट है, ठीक है, 6300, और यहाँ पे मुझे आगे 6990 तक मुझे यहाँ पर लॉस दिख, प्रॉफिट दिख रहा है। तो मैं क्या है यहाँ पर एक अच्छा रेंज यहाँ पर बना सकता हूँ। अगर मुझे इसको थोड़ा मान लीजिए हेजिंग करना है, ठीक है, तो मैं थोड़ा दूर का ओटीएम लेवल का मैं यहाँ पर कॉल ऑप्शन मैं बाय कर सकता हूँ। जस्ट मिनट, दूर का जो ओटीएम लेवल का है वो मैं ऑप्शन यहाँ पर बाय करने को सोचूंगा, ठीक है, जस्ट या तो दूर का थोड़ा ओटीएम लेवल का बाय कर लेते हैं। तो अगर ये डबल सिक्स फाइव जीरो है तो six three six, sixty three hundred का अगर मैं कॉल ऑप्शन बाय करता हूँ, आई एम सॉरी ये तो, ये तो कॉल है, तो थोड़ा सा मुझे आगे बढ़ा लेने दीजिए, ठीक है। तो थोड़ा सा मेरा प्रॉफिट फैक्टर थोड़ा कम हो जाएगा, नो इश्यूज चलेगा, बिकॉज यहाँ पर मुझे मेरा जो लॉस है उसको थोड़ा कम करना है। तो देखिए होता क्या है कि अगर मान लीजिए कि मार्केट आप भले उसको रेंज बाउंड आप देख रहे हो, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा ट्वेंटी डेज का साइकिल अगर आप देखोगे कि ये थोड़ा बहुत ऊपर है, ठीक है, मतलब कि ये अप ट्रेंड जा सकता है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे थोड़ा बहुत वहां पर कॉल ऑप्शन को नहीं तो नीचे पुट को आप शॉर्ट कर सकते हो, ठीक है, ताकि उसका भी फायदा हो जाए। नहीं तो हम क्या करेंगे, तो अगर मान लीजिए कि थोड़ा हमें लगता है कि नीचे जा सकता है, ठीक है, तो वहाँ पर क्या करेंगे आप पुट को बाय कर सकते हो कि थोड़ा आपका लॉस कम कवर हो जाए जो कॉल आपने सेल किया था, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अगर मैं ये सोच रहा हूँ कि थोड़ा ये ऊपर जा सकता है, तो मेरा यहाँ पर क्या करेगा, मैंने यहाँ पर थोड़ा कॉल ऑप्शन बाय किया है ताकि थोड़ा मेरा प्रॉफिट फैक्टर थोड़ा, आ, थोड़ा अच्छा हो जाए और लॉस थोड़ा मेरा कम हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे अभी मैं क्या करूँगा, एक यहाँ पे पुट ऑप्शन का मैं देखता हूँ, ठीक है, जस्ट अ मिनट।
थोड़ा सा एडजस्टमेंट हम करेंगे, ठीक है। आपको ये दिखाने के लिए मैं बता रहा हूँ कि कैसे अगर मैं इसमें एडजस्टमेंट करता हूँ तो मेरा प्रॉफिट कैसे चेंज होता है, ठीक है। तो यहाँ पे सिक्स सिक्स फाइव जीरो है तो sixty, six three five zero का मैं यहाँ पर पुट लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं पुट लेता हूँ, ठीक है, मैंने इसको बाय किया। तो यहाँ पर देख लीजिए मुझे एक बिग रेंज आइडेंटिफाई हुआ है। तो यहाँ पे सिक्सटी सिक्स फोर सिक्स पे अगर मैं सेल करता हूँ तो देखिए सिक्स फोर सेवन जीरो तक मेरा प्रॉफिट हो सकता है। मतलब अगर 200 पॉइंट भी नीचे जाएगा तो मेरा वहां पर प्रॉफिट हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पर 200 पॉइंट आगे जाएगा तो भी मुझे यहाँ पर प्रॉफिट मिल सकता है, ठीक है, सिक्स एट थ्री जीरो, राइट। इसी 200 पॉइंट के बीच में अगर रह जाता है तो मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट इसमें होगा, ठीक है। हम इसमें Nifty को भी लगा सकते हैं, BankNifty को लगा सकते हैं, उसमें टाइम डीके का ज़्यादा फायदा होता है, तो Nifty या BankNifty को लगाएंगे तो आपको ज़्यादा फायदेमंद है, ठीक है। तो जरा Nifty BankNifty को एक बार देख लेते हैं, ठीक है, कि यहाँ पर अगर मैं Nifty BankNifty करता हूँ तो मुझे क्या फ़ायदा हो सकता है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पर Nifty को दिया, ठीक है, Nifty का टाइम डीके थोड़ा ज़्यादा, just a minute, all right, Nifty oscillate कर रहा है, ठीक है। शॉर्ट आयरन बटरफ्लाई मैंने लिया यहाँ पर, ठीक है। मैं इन दो को, ठीक है, यहाँ पर मुझे रेंज थोड़ा इस तरीके से मिला है, ठीक है। मैं क्या करूँगा, थोड़ा पुट को यहाँ पर और कर, कर देता हूँ, ठीक है। थोड़ा रेंज मुझे बड़ा करना है, ऑलराइट। तो थोड़ा इसमें कैसा 200-250 पॉइंट का थोड़ा डिफरेंसेस तो आ जाता है, ठीक है। सिमिलरली कॉल को मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा ऊपर में कर देता हूँ, ठीक है। तो इससे क्या हो जाएगा, रेंज आपका थोड़ा बड़ा हो जाएगा और आपको प्रॉफिट थोड़ा इसमें से अच्छा मिलना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा आप इस पर कर लीजिए। और एक्सपायरी जो है, मैंने क्या किया, एक्सपायरी फर्स्ट अगस्त का लिया है, ठीक है, फर्स्ट अगस्त का लिया है। तो अगर ये फर्स्ट अगस्त, ओके, आज का एक्सपायरी है, नहीं एक्सपायरी मुझे चेंज करना चाहिए, ठीक है, एक्सपायरी मुझे चेंज करना चाहिए, जस्ट अ मिनट, हम्म, एक्सपायरी मुझे चेंज करना चाहिए। तो यहाँ पर अगर मान लीजिए थोड़ा एक्सपायर होता है तो वहाँ पर मुझे प्रॉफिट मिलने के चांसेस थोड़े ज़्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पर twenty four nine fifty, twenty four six fifty, ठीक है, ऑलराइट। तो यहाँ पर मुझे देखना पड़ेगा कि मेरा प्रॉफिट इस रेंज में कितना हो सकता है। तो ट्वेंटी फाइव नाइन हंड्रेड का लेवल है फिलहाल, ठीक है, I am sorry twenty four seven hundred का लेवल, ट्वेंटी फोर नाइन हंड्रेड का लेवल है, ठीक है। तो अगर ये ट्वेंटी फोर नाइन हंड्रेड पर ही यहाँ पर एक्सपायर होता है तो मुझे प्रॉफिट मिलने की संभावना ज़्यादा है, ठीक है।
ठीक है, तो देख सकते हो अगर 24,900 के आसपास ही मेरा अगर एक्सपायर हो जाता है ये ये जो कॉन्ट्रैक्ट है, तो यहाँ पर मुझे 4000 का प्रॉफिट मिल सकता है। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, एक वाइड रेंज का जो है यहाँ पर आइडेंटिफाई किया हमने कि वाइड रेंज के हिसाब से कैसे मैं यहाँ पर ऑप्शन सेलिंग कर सकता हूँ। आपने ये भी देखा कि ओपन इंटरेस्ट को देखकर मैंने कैसे वाइड रेंज को आइडेंटिफाई किया, कैसे मैंने यहाँ पर स्ट्रेटेजी को मॉडिफाई किया, ठीक है। स्ट्रेटेजी को मॉडिफिकेशन जरूरी होता है अपने प्रॉफिट के हिसाब से। अगर आप ऑप्शन सेलिंग कर रहे हैं, यहाँ पर आप दो ऑप्शन सेल कर रहे हैं, मतलब दो लाख का एटलीस्ट कैपिटल लगेगा, दो लाख दो लाख डाल के अगर एक ही हज़ार बना रहे तो कोई मतलब नहीं है, कम से कम चार पाँच हज़ार दस हज़ार उसमें बनना चाहिए ताकि आपको प्रॉफिट दिखे भी, ठीक है। तो इस तरीके से मैं इसमें strategy बना के एक अच्छा खासा सेलिंग कर सकता हूँ। तो इसमें अभी जैसे कि रेंज आइडेंटिफाई करने करने के लिए तरीका मैंने आपको बताया। मान लीजिए आपको दूसरा तरीका चाहिए कि मुझे ऑटोमेटेड थोड़ा देखना है, तो ऑटोमेटेड देखने के लिए आप ट्रेडिंग में जाइए, ट्रेडिंग में Option Writer tool है, ठीक है, Option Writer tool है। यहाँ पर देखिए Nifty का है, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आपको स्ट्रैंगल स्ट्रैडल दोनों का आपको बताया जाएगा, ठीक है, स्ट्रैंगल और स्ट्रैडल दोनों है, आप दोनों strategy चुन सकते हो। अभी यहाँ पर मुझे देखना क्या है मोस्ट इंपॉर्टेंटली, यहाँ पर आपको ये रेंज आइडेंटिफाई करके दे देगा और जो एक्सपायरी आपने चुना वो एक्सपायरी के मुताबिक आपको डेज टू एक्सपायरी भी यहाँ पर दिखा रहा है, ठीक है, डेज टू एक्सपायरी दिखा रहा है। तो इसमें आप डेज एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। जैसे एडजस्ट करोगे रेंज आपका चेंज हो जाएगा, ठीक है, रेंज आपका चेंज हो जाएगा क्योंकि हर एक दिन का रेंज आपको अलग से आइडेंटिफाई करके दिया जाएगा। ऑलराइट, सो मतलब अगर एक हफ्ते बाद का आपको एक हफ्ते मतलब किसी ऑप्शन को सेल करके एक हफ्ते तक होल्ड करना है तो उस आपको एक हफ्ते का रेंज आपको बताया जाएगा, ठीक है। अभी रेंज बताने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखेंगे कि कॉल ऑप्शन कौन सा इसमें सेल कर रहे हैं, उसका प्रीमियम कितना है, यहाँ पर आपको क्लियरली आइडेंटिफाई हो जाएगा, ठीक है। अभी इसमें मुझे क्या देखना है, यहाँ पर राइटिंग अट्रैक्टिवनेस, मतलब यहाँ पे कुछ पैरामीटर्स है, फाइव पैरामीटर्स आपको दिख रहे हैं, ठीक है। फाइव पैरामीटर्स में अगर आपको तीन ग्रीन होता है, यहाँ पर IVR, IVP, theta speed, gamma risk, trend score आपको पांचों दिख रहा है, ठीक है। अभी मान लीजिए इसमें पांचों पैरामीटर्स में से तीन आपको ग्रीन होते हैं, तो हम क्या करेंगे, हम पोजीशन साइजिंग कर सकते हैं, यहाँ पर क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं, ठीक है, क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। अगर वहां पे तीन ग्रीन नहीं है, दो ही ग्रीन है, बिल्कुल कुछ मत चेंज कीजिए, आप एक लॉट से ही उसमें ट्रेड करिए, ठीक है। यहाँ पर आपको ग्रीन सिग्नल देगा, ग्रीन सिग्नल देगा तभी आपको सेल करना, उसके पहले आपको सेलिंग बिल्कुल नहीं करनी है, ठीक है। वो ग्रीन सिग्नल तभी आएगा जब तक आपका risk reward ratio one is to one ना हो, ठीक है, वन इज टू वन ना हो तब तक वो आपको वहां पर रेंज नहीं बना के देगा, ठीक है। वन इज टू वन होता है तभी आपको रेंज बना के दे देगा, आप उस रेंज में सेलिंग कर सकते हो, ठीक है। आपका जो बैंड है, अगर यहाँ से पता नहीं चल रहा है आपको, आप यहाँ पर देख सकते हो कि अपर बैंड कौन सा है, लोअर बैंड कौन सा है, ये आपको क्लियरली यहाँ पर बताएगा। तो यहाँ पर ये जो अपर और लोअर बैंड मेंशन इसलिए है कि मार्केट का इस बैंड के उस तरफ जाना, मतलब आ, मैं ये नहीं कहूँगा कि इम्पॉसिबल है, लेकिन मैं कहूँगा कि संभावना थोड़ी कम है, ठीक है, संभावना थोड़ी कम है, तो इसलिए वो रेंज रेंज, जो रेंज बाउंड है, जो रेंज का लेवल है वो आपको मेंशन करके दिया जाता है, ठीक है। ये जो डेटा है ये स्टैटिस्टिकल बेस्ड डेटा है, ये बाजार का जो जनरल कॉन्सेंसस था उसके हिसाब से नहीं होता है, ये आपको एक रेंज, जो रेंज आपको बता दिया जाता है, स्टैटिस्टिकल डेटा है, कुछ कैलकुलेशंस होते हैं उसके मुताबिक आपको रेंज बना के दिया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप ऑप्शन सेलिंग कर सकते हो। मैंने आपको दोनों तरीके बताए, दोनों तरीके को आप यूज़ कर सकते हो। Quantsapp के टूल के बारे में जानना है, ऊपर दिए हुए नंबर पे, ऊपर दिए हुए जो नंबर है उस पर आप कॉल कर सकते हो और एडवाइज़र से जान सकते हो कि ये टूल, आ, टूल किस तरीके से काम करता है, कौन से फ्री टूल्स हैं, कौन से पेड टूल्स हैं, आप पूरी जानकारी ले सकते हो, ठीक है। और भी ऐसे जानकारीपूर्ण वीडियो जानने के लिए Quantsapp से जुड़े रहिए। मैं धर्मेंद्र राजभर, आपका धन्यवाद।